है रुक तुझे मैं देखता हूँ इधर आ ओगिया बता क्या काम है ये तो हटा कटा जवान है कही मेरी हडिया ना तोड़ते इससे अपना बतला भी लेना है आल गिया भाई दस दिन हो गए मेरे सर में दर्था मेरे सर का दर्थ नहीं जा रहा था आपने मुझे एक चमेट मा आरी मेरे सर का दर्थ गया आपके हाथ में बहुत शफा है है हाथ में शफा ये क्या बोल रहे हो हाँ हाँ सच में आपके हाथों में शफा है ये आपका हिनाम है और मैं आपको कुछ कह लाता हूं सरकार वाव जल्दी समोसे बोतल दे मेरा मुर्शद आया है मुर्शद साब खाओ गर में तो मझे कभी डाल भी नहीं मिली इदर प्रोटोकोल मिल रहा है वाँ भई वाँ मुर्शद साब आपको एक बात कहनी थी हाँ कहो क्या बात है मुर्शद साब जैसा कि आपको पता है कि आपके हाथों में शफा है आप को पता तो है कि हर बंदा अटेंशन का मरीज है आप उनको एक एक चमेट मार दिया करो आपका करबार भी हो जाएगा आपकी खिजमत भी करेंगे लोग इजत भी करेंगे लोगों को कैसे बते चलेगा के मिरी हाथ में शफा है जैसे मेरे को चमेट मारी वेसे लोगों को मारते जाओ और पैसे कमाते जाओ सही कह रहे हो मैं जा रहा हूँ मुझे काम याद आ गिया छोड़ो बतल को मेरा शुक्रिया दा करो और मेरी खिदमत करो खिदमत आई आई आपकी खिदमत करते है मेरी लिए पकोड़े मत मगाना लार्च से इस पीजा और साथ में मौतल शाईए और खिदमत करनी है तो बता काफी है बहुत है सुना क्या हुआ है तो यार तुने जे मुझे आइडिया दिये था वो तो उल्टा पड़ गिया है क्यों मुझे मार के भहुत पलवान बन रहा था ना आप पड़ा ना किसी के गले में मैंने जान बुच के तुझ से ये करवाया क्या क्या हुआ है युर के के ट vos तुक कंझे ऑगाई इसपो कि दो कि जा Gonzber कि रहा हुआ है झाल झाल